हेलो गाइस, मैं Pooja e learning with Durgesh में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि पहले हम लोग नाउन के सारे चैप्टर को कवर कर चुके हैं, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने अलग अगले चैप्टर को, जो कि हमारा क्या है, प्रोनाउन में। मैं हम लोग ने फर्स्ट वीडियो देख चुका है जिसमें हमने प्रोनाउन पढ़ा था और उसके काइंड्स पढ़े थे और उसके बाद हमने उसका एक टॉपिक भी क्लियर किया था। अगला हमारा है जो कि है demonstrative प्रोनाउन। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अच्छा लगे तो शेयर भी करिएगा और लाइक भी करिएगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। तो इसमें लिखेंगे कि demonstrative प्रोनाउन कहते किसे हैं। जो demonstrative प्रोनाउन होता है उसको कहते किसे हैं, इसको कहते हैं कि सांकेतिक वाचक या संकेतवाचक सर्वनाम। तो वे प्रोनाउंस जो व्यक्तियों या वस्तुओं को पॉइंट आउट या डिमॉन्स्ट्रेट, संकेत या प्रदर्शित करने के लिए प्रयुक्त होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, demonstrative pronouns कहलाते हैं। या फिर ऐसे भी कह सकते हैं जो सर्वनाम किसी संज्ञा की ओर संकेत करते हैं उन्हें demonstrative pronouns या संकेतवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे this, that, these, those, such, the same, ये वर्ड्स क्या हैं, demonstrative pronouns हैं। इसमें एक नोट है हमारा जो कि आप देख सकते हैं, इनका प्रयोग जब भी नाउन के पहले होता है तो ये क्या होते हैं, demonstrative एडजेक्टिव होते हैं। जब भी डिमॉन्स्ट्रेटिव जब भी demonstrative प्रोनाउन का प्रयोग हम नाउन के पहले करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, demonstrative adjectives हो जाएंगे। तो बढ़ते हैं इसके अगले रूल की तरफ। तो इसका रूल देखते हैं, फर्स्ट रूल, जिसमें हम देखते हैं कि दिस का प्रयोग समीप की दिस का प्रयोग समीप की एक व्यक्ति या वस्तु के लिए होता है, जबकि क्या दीज का प्रयोग समीप की एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं के लिए होता है। तो गाइस इसको ध्यान से समझते हैं कि इसमें कह क्या रहा है सेंटेंस में। तो इसमें लिखा है दिस जो है वो समीप की क्या एक वस्तु के लिए, मतलब सिंगुलर में इसका प्रयोग किया जा रहा है, और जो दीज है इसका प्रयोग किस में किया जा रहा है, मतलब कि समीप की ही, लेकिन क्या एक से अधिक वस्तु, एक से अधिक वस्तु मतलब प्लूरल में। तो जब भी दिस का प्रयोग सिंगुलर में और दीज का प्रयोग प्लूरल में होता है, लेकिन कब होता है ये कंडीशन याद रखना पड़ेगा कि जब क्या हो, कोई वस्तु पास में हो या कोई व्यक्ति पास में हो या समीप में हो। तो इसका कंडीशन आप हमेशा याद रखिएगा कि दिस और दीज कब यूज होगा। दिस तब यूज होगा जबकि एक वचन की बात की जाए और कोई वस्तु समीप में हो या पास में हो, और दीज का प्रयोग तब हम करेंगे जब कोई वस्तु पास में हो या समीप में हो, लेकिन क्या हो, प्लूरल हो, बहुवचन हो। तो हम इसका एक सेंटेंस देखते हैं। जैसे मैंने बोल दिया दिस इज़ ए कैट, क्या है, दिस इज़ ए कैट. तो ये कैट हमारा क्या है, सिंगुलर नाउन है। तो जब पास की वस्तुओं के लिए क्या बोला जाए, सिंगुलर, तो हम दिस का प्रयोग करेंगे। यही अगर हम प्लूरल में इस सेंटेंस को देखें तो सेंटेंस देखते हैं दीज आर कैट्स. तो यहाँ पे कैट्स क्या है, प्लूरल नाउन है, लेकिन क्या है, पास की ही बात की जा रही है, समीप की ही बात की जा रही है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, दीज का प्रयोग करेंगे। ऐसे एक और सेंटेंस देखते हैं, जैसे मैंने लिख दिया दिस इज़ माई हाउस.
तो दिस इज़ माई हाउस, यह मेरा घर है। तो यहाँ पे यह मेरा घर है, यहाँ पे समीप की बात की जा रही है और क्या मेरा घर एक घर की बात की जा रही है। तो यहाँ पे हम किसका प्रयोग करेंगे, दिस का प्रयोग करेंगे, ना कि दीज का प्रयोग करेंगे। लेकिन अगर दीज का प्रयोग करना हो तो हम कह सकते हैं कि these are shirts, these are shirts. तो ये शर्ट जो है मेरे पास वो क्या है, शर्ट्स हमारा क्या हो जाएगा, प्लूरल नाउन होगा, लेकिन है क्या, पास में हमारे हैं। जब भी समीप या पास में बात की जाए तो क्या करेंगे, इसको दीज का प्रयोग करेंगे। तो बढ़ते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। तो इसमें देखते हैं क्या प्रयोग किया जा रहा है। दैट का प्रयोग दूर की व्यक्ति या वस्तु सिंगुलर के लिए तथा दोज का प्रयोग दूर की व्यक्ति या वस्तु के लिए होता है। मतलब इसका कॉन्सेप्ट का मतलब आपको ये है, देखिए क्या कह रहा है कि दैट जो है उसका प्रयोग करके कब करते हैं, सिंगुलर के लिए। प्रयोग की वस्तु क्या करते हैं, दूर के लिए प्रयोग करते हैं, लेकिन क्या एक व्यक्ति या वस्तु के लिए, ठीक। तो यहाँ पे सिंगुलर का प्रयोग होता है और क्या करते हैं, दोज का प्रयोग कब करते हैं, प्लूरल के लिए प्रयोग करते हैं। तो जब प्लूरल के लिए प्रयोग करेंगे, लेकिन इसका कंडीशन याद रखिएगा, कंडीशन क्या हो, दूर हो कोई वस्तु या क्या हो, दूर हो, कोई व्यक्ति या वस्तु क्या हो, जब दूर हो। इसके पहले हम लोग क्या पढ़े थे, दिस और दीज, दिस और दीज, ये किसके लिए होता था, ये सिंगुलर होता था, ये प्लूरल होता था, लेकिन कंडीशन क्या था, पास में होता था या फिर समीप में होता था। जब भी पास या समीप में होता था तो सिंगुलर में हम दीस का प्रयोग करते थे और प्लूरल में दीस का प्रयोग करते थे। लेकिन यहाँ पे जब कोई व्यक्ति वस्तु क्या हो, नज़दीक ना हो, पास ना हो, दूर हो हमसे, तो वो क्या हो जाएगा, सिंगुलर में उसका हम दैट का प्रयोग करते हैं और प्लूरल में क्या करेंगे, दोज का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सेंटेंस में दैट इज़ अ बुक, क्या है, दैट इज़ अ बुक, वह एक किताब है। तो यहाँ पे बुक क्या है, सिंगुलर नाउन है और क्या है, दूर भी है किताब, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे दैट का प्रयोग करेंगे। वही अगर हम यहाँ पे बोलें कि दोज आर बुक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वे किताबें हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बुक्स जो हैं वो पास में नहीं है, दूर में है, लेकिन क्या है, प्लूरल नाउन में है। यहाँ पे बुक्स क्या है, प्लूरल नाउन में है, तो क्या यूज करेंगे, दोज यूज करेंगे। अब जैसे मैं बोल दूँ that is a mango tree, that is a mango tree, तो that is a mango tree मतलब वह एक आम का पेड़ है। यहाँ पे एक आम की पेड़ बात की जा रही है, तो आम का पेड़ पास में तो है नहीं, दूर में है। तो जब भी दूर की वस्तुओं को और सिंगुलर में की जाए तो हम दैट का प्रयोग करते हैं। लेकिन अगर यही हमको प्लूरल में इसका अगर दे दिया जाए सेंटेंस, जैसे दे दिया जाए those are birds, those are birds मतलब वे पक्षी हैं, तो जो पक्षी हैं वो दूर हैं, लेकिन क्या सिंगुलर फॉर्म में है कि प्लूरल, प्लूरल फॉर्म में है, तो हम किसका प्रयोग करेंगे, दोज. तो गाइस इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया। तो बढ़ते हैं, जब भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसमें हम देखते हैं सिंगुलर नाउन के रिपीटेशन को रोकने के लिए दैट ऑफ का तथा प्लूरल नाउन के रिपीटेशन को रोकने के लिए दोज ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, जब भी कोई सिंगुलर नाउन का रिपीटेशन हो, उसको बार बार दोहराया जाए एक ही सेंटेंस के अंदर, तो उस रिपीटेशन को रोकने के लिए हम क्या करेंगे, दैट ऑफ का। लेकिन कब, जब सिंगुलर नाउन हो तो दैट ऑफ, लेकिन वही रिपीटेशन अगर प्लूरल नाउन का हो रहा है तो क्या करेंगे, दोज ऑफ का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिख रहे होंगे, the climate is of Pune is better than climate of Mumbai. तो यहाँ पे क्या है, जो क्लाइमेट है हमारा क्या है, एक सिंगुलर नाउन है, लेकिन जो सिंगुलर नाउन है उसका यहाँ पे रिपीटेशन हो रहा है कि सेंटेंस के अंदर? हाँ ज़रूर हो रहा है, क्योंकि क्या लिखा है, the climate of Pune is better than climate of Mumbai. तो यहाँ पे जो क्लाइमेट दे दिया जी, इसका क्या कर दिया गया है, रिपीटेशन कर दिया गया। लेकिन अगर इसी रिपीटेशन को जब रिपीटेशन कर देगा तो ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसी रिपीटेशन से बचने के लिए जब सिंगुलर होगा तो दैट ऑफ, और अगर यही रिपीटेशन प्लूरल नाउन का हो रहा है तो दोज ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा the climate of Pune is better than that of Mumbai. तो क्या हो जाएगा हमारा सही sentence, the climate of Pune is better than that of Mumbai. बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की तरफ, जिसमें है the streets of Delhi are wider than streets of Mumbai. तो यहाँ पे स्ट्रीट्स हमारा क्या है, एक प्लूरल नाउन है, लेकिन हम देख रहे हैं कि एक ही प्लूरल नाउन क्या किया जा रहा है, एक ही सेंटेंस के अंदर रिपीटेशन किया जा रहा है, इसका रिपीटेशन हो रहा है। तो क्या हो जा रहा है, the streets of Delhi are wider than streets of Mumbai. तो जब सिंगुलर रहता तो, तो हम दैट ऑफ का प्रयोग करके उसके रिपीटेशन को रोकते थे, और अगर जब हमको प्लूरल सेंटेंस दिख जाए तो क्या करेंगे, दोज ऑफ का प्रयोग करके उसके रिपीटेशन को रोकते हैं या उससे बच सकते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा the streets of Delhi are wider than those of Mumbai. तो ये हमारा सही सेंटेंस होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि हमारा लास्ट टॉपिक है। इसमें हम देखते हैं पास्ट इवेंट। जब भी किसी पास्ट इवेंट या पास्ट सेंटेंस की बात की जाए तो उसमें हम कभी भी दिस और दीज का प्रयोग नहीं करते हैं। कभी भी दिस और दीज का प्रयोग नहीं करते, जो कि गलत माना जाता है। हमेशा जब भी पास्ट सेंटेंस कोई दे दे या पास्ट इवेंट दे दे तो हमको क्या यूज करना है, दैट का प्रयोग करना है और दोज का प्रयोग करना है। जैसे यहाँ पे एक सेंटेंस है, this was the best match of my life, मतलब यह जो मैच है वह मेरे लाइफ का सबसे बेस्ट मैच था। तो यहाँ पे यह ऐसा कोई सेंटेंस जो कि पॉसिबल नहीं है, ऐसा सेंटेंस कि यह जो मैच है यह मेरे लाइफ का सबसे बेस्ट मैच था, कि मतलब जो प्रेजेंट की वस्तु दिस लगा के प्रेजेंट को प्रदर्शित करके यहाँ पे वाज सेंटेंस में दे करके इसको पास्ट में डिनोट किया जा रहा है, जो कि क्या है, गलत होगा। यहाँ पे हमेशा पास्ट इवेंट में दिस और दीज का प्रयोग नहीं करेंगे, ये हमेशा याद रखिएगा। इसमें हम दिस की जगह क्या करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। तो हो जाएगा that was the best match of my life, मतलब वह जो मैच था वह मेरे जीवन का सबसे बेस्ट मैच था। तो गाइज़ यहाँ तक तो सबको मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।